नमस्कार दोस्तों, india icon चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे अंजीर के पौधे को कैसे लगाएं, कितने इंची के गमला में लगाएं और इसकी केयर कैसे करें। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल की घंटी दबा के ऑल कर लीजिए ताकि अगला वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, ये अंजीर का पौधा है, हमने इसको लगाया है मात्र छः माह पहले और ये पौधा देखिए कितनी अच्छी फ्रूटिंग कर गई है और इसमें कितना अच्छा फल लगा हुआ है। ये जो लाल रंग का हो गया है ये पक गया है और ये जो थोड़ा सा रंग चेंज कर रहे हैं ये आपको पक गया है। तो दोस्तों ये देखिए हमारा ये जो गमला है ये हम चौदह इंच का गमला में लगा दिए हैं, लेकिन आप चौदह इंच में नहीं लगाएं, कम से कम इसको अठारह इंच के गमलों में लगाएं। देखिए दोस्तों ये चौदह इंच का गमला है, स्क्वायर गमला है, चौदह इंच बाई चौदह इंच का गमला है, लेकिन आप जब भी लगाएं तो आप इसको अठारह इंच के गमलों में लगाएं और ये बहुत ही कम केयर में हो जाती है। अच्छी ड्रेनेज सॉइल बनाएं। जब भी हम आपको बताते हैं किसी भी पौधा को लगाने के लिए तो मिट्टी बनाना, यानी मिट्टी बनाने के से संबंधित है कि मिट्टी को मिक्स करके खाद वगैरह सब डाल करके जब आप लगाते हैं तो आपका पौधा बहुत अच्छा से खिलता है और फलता भी है। तो दोस्तों इसको लगाने के लिए कोई भी मिट्टी आपको चलेगा। उसमें क्या है कि ड्रेनेज, अच्छी ड्रेनेज वाटर वाली मिट्टी बनाएं ताकि पानी उसमें अड़े नहीं और इसमें कोई भी रोग नहीं लगते हैं। बस एक फंगस, ज़्यादा पानी देंगे तो आपको फंगस लगेगा, फंगस लगने से पौधा सूख जाएगा। तो आप इसमें ज़्यादा पानी न दें और ये इसमें कोई भी फल में रोग नहीं लगता है, सबसे बड़ी बात है। और ये इसकी जो पत्ती होती है ये कोई जानवर भी नहीं खाता है, तो इसलिए आप इस फल को लगाएं। और ये जो फल होता है ये लगभग मार्केट में बारह सौ से लेकर चौदह सौ रुपये के जी ड्राई फ्रूट में मिलता है। तो आप इसकी खासियत क्या है कि आप इसकी सब्ज़ी भी बना के खा सकते हैं, पक जाए तो आप डायरेक्ट फल खा सकते हैं, और तीसरा में इसको ड्राई फ्रूट भी बना के आप रख सकते हैं और खा सकते हैं। तो दोस्तों ये अपने घर में लगाएं अंजीर का पौधा, बहुत ही आसानी से उगने वाला पौधा है और कम केयर में ये हो जाता है। तो इसको लगाइए आप और इसमें ज़्यादा कोई केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें जो खाद देते हैं हम लोग, जनरल जो खाद देते हैं वो ऑर्गेनिक खाद इसमें आप प्रयोग कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट का प्रयोग करें, इसमें फल अच्छा आएंगे। और इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट प्रयोग करें, माइक्रो न्यूट्रिएंट से क्या होगा कि फल बड़ा साइज़ में आएगा। तो आप इसकी प्रूनिंग भी करें, हम प्रूनिंग का भी वीडियो लाएंगे आपको। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए इतना ही, जय हिंद।